हेलो दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि कैसे आपको आरोग्य सेतू App को अपने स्मार्टफोन पर इंस्टॉल करना है। भारत सरकार के द्वारा अभी ये ऐप लॉन्च किया गया है, जिसकी सहायता से आप कोरोना के बारे में ज़्यादा जानकारी ले सकते हैं, बिल्कुल सटीक जानकारी ले सकते हैं। साथ में अगर आपके पास कोई कोरोना संक्रमित व्यक्ति है तो उसकी भी जानकारी इस ऐप पर आप लोगों को मिल जाएगी। तो इस ऐप को कैसे यूज़ करना है, कैसे आपके स्मार्टफोन पर इंस्टॉल करना है, उसके बारे में आप लोगों को बताने वाला हूँ। और अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ में, और चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। तो सबसे पहले आपको आपके स्मार्टफोन पर जो प्ले स्टोर है वो ओपन करना है। तो प्ले स्टोर ओपन होने के बाद में दोस्तों आपको टॉप चार्ट्स में आना है। यहाँ पर आपको टॉप चार्ट्स वाला ये ऑप्शन दिखाई दे रहा है, तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है। तो पहले नंबर पर ही आपको आरोग्य सेतू App मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर आपको इंस्टॉल वाला ये बटन दिखाई दे रहा है, इस इंस्टॉल वाले बटन पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप इंस्टॉल वाले बटन पर क्लिक करेंगे, आपका ऐप आपके स्मार्टफोन पर डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। ये 2.87 MB का है, तो आपके नेटवर्क के हिसाब से जितनी स्पीड आपको मिल रही उसके हिसाब से डाउनलोड होने में कुछ टाइम लेगा। तो फिलहाल अभी हमारा ऐप जो है वो डाउनलोड हो रहा है। डाउनलोड हमारा लगभग यहाँ पर दोस्तों कंप्लीट हो गया है और उसके बाद में अब हमारा ऐप यहाँ पर जो है हमारे स्मार्टफोन पर इंस्टॉल हो चुका है। तो यहाँ पर ओपन वाला आइकन दिखाई दे रहा है, या आप डायरेक्ट जो है अपनी ऐप लिस्ट में जाकर ओपन कर सकते हैं। तो हम फिलहाल यहीं से ओपन कर रहे हैं। तो यहाँ से ओपन करने हैं और अब आपको अपनी जो है लैंग्वेज सेलेक्ट करनी है। तो ये इंग्लिश, हिंदी, गुजराती और भी बहुत सारी जो है करीबन तेरह लैंग्वेज के अंदर ये अवेलेबल है। तो आप अपनी रीजनल लैंग्वेज यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। तो फिलहाल हम यहाँ पर हिंदी सेलेक्ट करेंगे। हिंदी सेलेक्ट करने के बाद में आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद में देखिए यहाँ पर आपको कुछ जानकारी दी जा रही है। हम सभी भारत में फैल रही कोरोना वायरस महामारी को रोकने की क्षमता है, हम सभी में ऐसी क्षमता है। क्या आप चाहते हैं कि आपको यह जानकारी मिले कि आपके संपर्क में आया हुआ व्यक्ति कोविड नाइन्टीन पॉजिटिव तो नहीं पाया गया है? तो ये बहुत ही ज़रूरी है और यही इस ऐप का मेन फीचर है कि आपको यहाँ पर जानकारी मिलती है कि आपके आसपास कोई कोरोना संक्रमित व्यक्ति तो नहीं है। अगले पेज पर आपको यहाँ पर बताया जा रहा है कि आपको ब्लूटूथ और जो लोकेशन है वो यहाँ पर ऑन करके रखनी है। तो अब हम यहाँ पर जो अपनी ब्लूटूथ और जो यहाँ पर लोकेशन है दोस्तों उसे चेक करते हैं। तो फिलहाल आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। तो मैं यहाँ पर जो है ब्लूटूथ ऑन कर देता हूँ। उसके बाद लोकेशन हमारी यहाँ पर पहले से ऑन है। वापस आप दोबारा से ऐप के अंदर आ जाएंगे। ऐप के अंदर आने के बाद में आप फिर जो है यहाँ पर स्क्रॉल करेंगे।
फिर दोबारा से स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पर आपको रजिस्टर करे वाला ऑप्शन दिखाई दे रहा है और उसमें बताया जा रहा है कि आप अपने परिवार और मित्रों की कोविड नाइन्टीन से सुरक्षा कर सकते हैं और राष्ट्र को इससे लड़ने में सहायता कर सकते हैं। हम सुरक्षित तो पूरा भारत सुरक्षित। तो आपको रजिस्टर पर क्लिक करना है। और दोस्तों यहाँ पर इस ऐप को आपको जो है इस वीडियो को भी शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ में, ताकि उन लोगों को भी पता लगे कि कैसे कोविड नाइन्टीन से आपकी जो यहाँ पर जो जानकारी है उसे बढ़ाता है यहाँ पर जो ये आरोग्य सेतू App है, और कैसे ये बताता है कि आप जो है यहाँ पर कोविड नाइन्टीन के संक्रमित व्यक्ति के संपर्क में आए हैं या नहीं, आपके पास कोई मरीज़ कोविड नाइन्टीन का है या नहीं। तो यहाँ पर देखिए आपको नीचे दिखाई दे रहा है मैं सहमत हूँ, तो इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर अलाउ ऑल द टाइम पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद में यहाँ पर आपको आपका मोबाइल नंबर एंटर करना है। आप अपना मोबाइल नंबर वही एंटर करें जो आपके स्मार्टफोन पर हो। तो मैं यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर एंटर कर देता हूँ। तो फिलहाल मैंने अपना मोबाइल नंबर यहाँ पर डाल दिया है। सबमिट करें। इसके बाद आपके स्मार्टफोन पर एक ओटीपी आएगा जो कि ऑटो कैप्चर कर लिया जाएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको अपनी जो व्यक्तिगत जानकारी है वो देनी है, पुरुष, स्त्री या अन्य, वो आपको सेलेक्ट करना है। पूरा नाम आपको यहाँ पर टाइप करना है, पूरा नाम जो भी है आपका वो यहाँ पर आप लोग टाइप कर देंगे। तो फिलहाल मैं अपना नाम यहाँ पर टाइप कर देता हूँ। आयु आपको यहाँ पर लिखनी है जितनी आपकी एज है, तो फिलहाल मैं अपनी एज यहाँ पर लिख देता हूँ। उसके बाद जो आपका ऑक्यूपेशन है वो यहाँ पर, यानी कि जो आप काम करते हैं वो यहाँ पर आपको लिखना है। तो इनमें से कोई नहीं या जो भी आप हैं वो यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। और उसके बाद अगर आप कहीं विदेश में आपने जो है यहाँ पर यात्रा की है पिछले तीस दिनों के दौरान, तो वो कंट्री आप लोग सेलेक्ट कर लेंगे कि आप कौन सी कंट्री के अंदर गए थे। तो फिलहाल मैं किसी भी कंट्री में नहीं गया था तो मैंने नन पर सेलेक्ट किया। ज़रूरत के समय स्वयं सेवा में रुचि, यहाँ पर आप जो है क्लिक करेंगे, सबमिट करें। सबमिट करने के बाद में अब आपका आरोग्य सेतू App पूरी तरह से ओपन हो गया है। आप सुरक्षित हैं। यहाँ पर सबसे पहले दिखाया जा रहा है कोरोना वायरस के संक्रमण का कम जोखिम है, क्योंकि यहाँ पर देखिए हमारे जो यहाँ पर जो लोकेशन के हिसाब से जानकारी यहाँ पर दी जाती है। आपका जोखिम स्तर आपके द्वारा प्रदान किए गए सेल्फ असेसमेंट डेटा और किसी संक्रमित व्यक्ति की निकटता के आधार पर आधारित है। यानी कि हम किसी भी व्यक्ति के संक्रमण में जो है यहाँ पर नहीं आए हैं, उसके समीप नहीं पहुंचे हैं। अपडेट रहने के लिए ऐप को नियमित रूप से चेक करते रहना है। घबराइए नहीं, सावधान रहिए। यहाँ पर कुछ आपको जानकारी दी जा रही है। और यहाँ पर देखिए, ये आप देखिए कोविड नाइन्टीन सहायता केंद्र। तो आप किसी भी स्टेट के अंदर हो, इंडिया के किसी भी स्टेट के अंदर हो, तो वहाँ की जो हेल्पलाइन नंबर है वो आपको यहाँ पर शो की जा रही है। किसी पर भी क्लिक करके आप पूरी जानकारी वहाँ से ले सकते हैं। अगर आपको कुछ दिक्कत आती है तो इन नंबर्स पर आप लोग कॉल कर सकते हैं।
उसके बाद में नेक्स्ट ऑप्शन यहाँ पर सेल्फ असेसमेंट वाला दिखाई देता है। सेल्फ असेसमेंट में क्लिक करके आप यहाँ पर अपनी जानकारी यहाँ पर सबमिट करके आप लोग जो है जान सकते हैं कि आप में कुछ कोरोना के संक्रमण के कुछ लक्षण है या नहीं है। तो आपका लिंग क्या है, तो वो सबसे पहले आपको सेलेक्ट करना है, यानी कि आपको अपना जेंडर सेलेक्ट करना है। उसके बाद में आपको अपनी एज यहाँ पर टाइप करनी है, तो एज यहाँ पर मैंने फिलहाल टाइप कर दी है। नेक्स्ट पर आपको क्लिक करना है। आप नीचे दिए गए लक्षणों में से किसी एक का अनुभव कर रहे हैं तो ये आपको बताना है। तो फिलहाल हमें कोई दिक्कत नहीं, तो इनमें से कोई दिक्कत नहीं है। आपको कभी नीचे लिए लिखे गए रोग में से कोई कभी हुआ है तो ये आपको बताना है कि इनमें से कोई बीमारी आपको है या नहीं है। तो इनमें से कोई नहीं पर हम क्लिक करेंगे। पिछले चौदह दिनों में कोई विदेश यात्रा आपने की है? हमने कोई विदेश यात्रा नहीं की है तो हम नहीं पर क्लिक करेंगे। नीचे दिए गए विकल्पों में से कौन सा विकल्प आप पर जो है लागू होता है? हाल ही में किसी कोविड नाइन्टीन पॉजिटिव से मिलना हुआ है, नहीं हुआ है? तो नहीं हुआ है। मैं स्वस्थ कर्मचारी हूँ, सुरक्षा गियर के साथ में जो है बिना कोविड नाइन्टीन पुष्ट में जा, इनमें से कोई नहीं पर हम क्लिक कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए आपका संक्रमण जोखिम कम है। हम अनुशंसा करते हैं कि आप नोवल कोरोना वायरस के संपर्क में किसी भी अवसर से बचने के लिए घर पर रहें। तो मेन यहाँ पर यही है कि अगर आप जो है फ़िलहाल सेफ हैं तो आप घर पर ही रहें और घर पर ही काम करें। नीचे आपको जो है यहाँ पर और ज़्यादा जानकारी दी जा रही है। कोविड नाइन्टीन के बारे में जानकारी आप लेना चाहते हैं तो यहाँ से एक फ़ाइल डाउनलोड होगी। उस फाइल में आपको जो ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा या मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ इंफॉर्मेशन के द्वारा जो यहाँ पर जानकारी दी गई है वो जानकारी आप यहाँ पर ले सकते हैं। तो फिलहाल ये जो है यहाँ पर डाउनलोड होने में कुछ टाइम ले रहा है, तो जैसे ही ये डाउनलोड होता है तो मैं आपको दिखा दूंगा कि यहाँ पर आपको कौन-कौन सी जानकारी मिल जाती है। तो फिलहाल देखिए हमारा जो यहाँ पर जो फाइल है वो डाउनलोड हो गया है और ये देखिए यहाँ पर आपको हिंदी में पूरी जानकारी मिल जाएगी। आप जो भी लैंग्वेज सेलेक्ट करेंगे सारी जानकारी आपको उसी लैंग्वेज में यहाँ पर मिल जाएगी। तो हम यहाँ पर बैक जाते हैं। उसके बाद में कोविड नाइन्टीन क्या है, क्या करना है, क्या नहीं करना है, उसके लिए भी एक फ़ाइल यहाँ पर डाउनलोड होगी। तो वो फाइल आप डाउनलोड कर लेंगे और आप जानेंगे यहाँ पर कि आपको क्या करना है क्या नहीं करना है। तो यहाँ पर देखिए हमारी फ़ाइल डाउनलोड हो गई है। तो ये आपको करना है और ये नहीं करना है, वो सारी चीज़ें यहाँ पर बताई गई हैं। अगली बात करी जाएंगे यहाँ पर देखिए कोविड नाइन्टीन से सुरक्षा के उपाय आपको बताए गए हैं। उसके बाद नीचे आपको जो यहाँ पर हमारी भारत सरकार है या उनके कुछ नेता हैं, वो सारे लोग यहाँ पर जो हमारा हेल्थ डिपार्टमेंट है, नीचे आपको ट्विटर के जरिए नई जानकारी दी जा रही है, नई खबरें दी जा रही है, क्या करना है क्या नहीं करना है, तो वो सारी जानकारी यहाँ पर आप लोग ले सकते हैं। तो ऐसे इस ऐप में आपको सारी जो कोरोना के बारे में जानकारी है वो यहाँ पर बताई जाएगी। तो आप इस ऐप को अपने स्मार्टफोन पर ज़रूर से इंस्टॉल कीजिए और अपने दोस्तों को भी बताइए इस वीडियो के बारे में। इस वीडियो को अपने जो है यहाँ पर जो शेयर वाला बटन आपको दिखाई दे रहा है उस बटन पर क्लिक करके व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर हर जगह अपने दोस्तों के साथ में शेयर कीजिए ताकि सभी लोग जो है कोरोना वायरस से यहाँ पर सुरक्षित रहें। तो दोस्तों आज का वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।